हेलो दोस्तों, welcome to Shuvadip Mondal YouTube channel. And आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे किस तरह से आप 2023 पे गूगल ऐडसेंस के अप्रूवल ले पाएंगे। आपका वेबसाइट भले ही वर्डप्रेस पे है एंड ब्लॉगर पे है, आप बहुत ही आसानी से गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल ले पाएंगे। क्यों? क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको LIVE PROOF के साथ दिखाऊंगा कब अप्रूवल किया था, कितना पोस्ट है, कौन सा वेबसाइट है एंड कब गूगल ऐडसेंस की तरफ से लाइव AdSense approval का नोटिस आ चुका था। हर एक डिटेल के बारे में हम लोग आज की इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन इससे पहले भी अगर आप मेरे चैनल पे आएंगे, Shuvadip Mondal यूट्यूब चैनल, इसके अंदर ऑलरेडी मैंने तीन चार पाँच AdSense अकाउंट का वीडियो बना दिया था। हर एक वीडियो के अंदर वेबसाइट का नाम, डेटा, पोस्ट, हर एक चीज़ रिवील किया गया था। एंड सभी के सभी विद इन न्यू वेबसाइट पंद्रह दिन के अंदर, सपोजिंगली आज जनवरी का एक तारीख है, हम जनवरी के पंद्रह तारीख के अंदर गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल ले पाएंगे। ऐसा न्यू वेबसाइट के अंदर पंद्रह तारीख के अंदर हम लोग गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल लिए है। एंड ये बात जो हवा में नहीं हो रहा है, आप पिछले वीडियो चेक कर लीजिएगा, चैनल पे आपको मिल जाएगा। AdSense का फुल गाइड 2022 पे 45 मिनट्स का एक वीडियो आपको मिल जाएगा, उसको भी देख लीजिएगा। हालांकि ये चल रहा है 2023, बहुत सारे चेंजेस आ चुका है गूगल ऐडसेंस के अंदर। एंड आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, LIVE PROOF के साथ सीखेंगे कौन कौन सा गलतियाँ जो आपको नहीं करना है एंड कौन कौन सा चीज़ जो आपको हमेशा एक्यूरेटली फॉलो करना है, जिसके बाद ही आप गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल ले पाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको LIVE PROOF दिखाना चाहूँगा। इस यूट्यूब चैनल का पहले का नाम था helping boy, okay, helping boy, and उसके ऊपर हम लोग को AdSense approval मिल चुका है, ठीक है। एंड उसका डेट है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा सिक्स दिसंबर 2022। एंड बहुत सारे लोगों को यकीन नहीं होता है तो रिफ्रेश करना पड़ता है, ठीक है, जो न्यू ऑडियंस है उन लोगों के लिए, एंड ओल्ड ऑडियंस तो है ही, ठीक है भाई लोग, आपको मालूम है। तो देख पा रहे हैं ये जो है सिक्स दिसंबर 2022 पे हेल्पिंग बॉय डॉट इन, ये जो वेबसाइट है गूगल ऐडसेंस पे अप्रूव्ड हो चुका है। गुड न्यूज़ गूगल ऐडसेंस की तरफ से आ चुका है। अभी हम लोग देखेंगे ये जो वेबसाइट है सिक्स दिसंबर तक कितना पोस्ट इसके अंदर है। एंड साइट पे वेबसाइट ओपन है एंड इस पे जेनेट प्रेस प्रीमियम थीम है। एंड और एक इंपॉर्टेंट बात, प्रीमियम थीम्स कभी भी गूगल ऐडसेंस लेने का मैंडेटरी कुछ पॉलिसी नहीं है, आप फ्री थीम के साथ जा सकते, आपको हंड्रेड परसेंट अप्रूवल मिलेगा, ठीक है। तो ये डेट था सिक्स दिसंबर एंड इसके अंदर अगर आप आएंगे तो ये लास्ट ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को लिखा गया है। एंड अगर आएंगे तो हम लोग के पास सिक्स दिसंबर मतलब इतना, ठीक है, मतलब इतना इतना, हाँ, ऊपर से तीन चला जाएगा, मतलब इधर पे पब्लिश पोस्ट फोर्टीन है एंड इससे तीन जाएगा मतलब इलेवन पोस्ट। ओनली इलेवन पोस्ट में हम लोग गूगल ऐडसेंस के अप्रूवल लिए हैं। एंड इधर पे और एक इंपॉर्टेंट बात, ये जो इलेवन पोस्ट है पहले का, ऐसा नहीं है कि बहुत ही important and high quality content इधर पे। सिंपली मैंने इस वेबसाइट को क्रिएट किया था कि यूट्यूब पे जो भी C S S code, tricks, tips, S E O tool कुछ भी दिया जाए तो उसका एक लिंक होना चाहिए। आप लोगों के लिए यूट्यूब चैनल के लिए वेबसाइट क्रिएट हुआ था।
एंड सिंपली उसी को हम लोग दे रहे थे। अगर आप सिंपली वेबसाइट के अंदर आएंगे तो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। वेबसाइट के अंदर इधर पे आएंगे, नीचे आएंगे थोड़ा, तो अगर आप कुछ भी इधर पे ऐड करते, ओपन करते, सिंपली आपको क्या मिल रहा है देखिए, सिंपली एक पोस्टर एंड थोड़ा सा लिखा हुआ एक यूट्यूब वीडियो, बस इतना ही दोस्तों, इतना ही। एक पैराग्राफ, दो हेडिंग एंड बीच में थोड़ा कोड एंड एक यूट्यूब वीडियो का एम्बेडेड, इतना ही कंटेंट है और कुछ भी कंटेंट नहीं है। ये जो कंटेंट है गूगल ऐडसेंस में कंटेंट का नाम देख लीजिए, ad pros and cons without plugin, ठीक है। इधर पे आएंगे, कहा गया भाई ad pros and cons without plugin, ये जो है सत्रह नवंबर मतलब एडसेंस पे अप्लाई करने से पहले लिखा गया है। तो ऐस, इस तरीके से, इस तरीके का कंटेंट है। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा और भी ऐसा बहुत सारा कंटेंट है। और आप नीचे आएंगे तो प्रोमो कोड वगैरह वगैरह है, ये बहुत ही छोटा कंटेंट है, ये भी बहुत ही छोटा कंटेंट है। अगर आप ओपन करेंगे तो देख पा रहे छोटा सा, एकदम छोटा सा कोड है, जस्ट इतना ही कोड है, ठीक है। Robot dot T X T code Blogger and इतना ही कोड है, सिर्फ पाँच लाइन, पाँच लाइन भी ठीक से नहीं है। अगर इसको समाप्त करेंगे, एक लाइन का सेंटेंस के अंदर हम लोग गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल ले चुके हैं। एंड इसके अंदर आएंगे तब भी इधर में सिर्फ कूपन कोड का, मतलब कूपन कोड अटैच्ड है थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट। अगर आप नेमचीप से डोमेन खरीदना चाहते हैं तो इस कूपन कोड को कूपन कोड से खरीद सकते हैं, लेकिन कूपन कोड तभी वैलिड रहेगा जब आप लिंक से जाएंगे। तो सिंपल छोटा सा इधर पे छोटा सा इंट्रो है, one paragraph, two paragraph and three paragraph and in इतना सिंपल छोटा सा स्ट्रक्चर के अंदर हम लोग को गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल मिल चुका है। अभी बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि भाई ये तो इम्पॉसिबल टाइप का है, लेकिन आप कैसे किए हैं। तो इसके पीछे का बहुत सारा सीक्रेट है, कभी-कभी आपको एडसेंस का अप्रूवल नहीं भी देता है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग लेजिट वे का बात करेंगे, हम लोग हर एक उस वे का बात करेंगे जो लेजिट है एंड जो हर एक यूज़र के लिए, हर एक ब्लॉगर के लिए इंपॉर्टेंट होगा एंड हर एक ब्लॉगर के लिए फ़ायदेमंद होगा, जो ब्लॉगर इस तरीके को यूज़ कर पाएंगे। एंड सबसे मोस्ट एंड इंपॉर्टेंट जो तरीका है इसके अंदर, सबसे पहले आपको तीनों पेज क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। एंड तीनों पेज का नाम है, एक है privacy policy, disclaimer and about us, contacts वगैरह। एंड ये आप कहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, सिंपली गूगल पे आएंगे एंड आके लिख देंगे Shuvadip Mondal dot com. Simply जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है इसका जो नाम है सिंपली उसी नाम को लिखना है एंड बाद पे डॉट कॉम को अटैच कर देना है। उसके बाद आपके सामने ओपन हो जाएगा Shuvadip Mondal dot com official YouTube channel का वेबसाइट। तो दोस्तों आपके सामने ओपन हो चुका है Shuvadip Mondal डॉट कॉम का वेबसाइट। इधर में आपको बहुत सारा आर्टिकल वगैरह मिल जाएगा धीरे धीरे, ओके। ये जस्ट हाल ही में क्रिएट हुआ है। एंड अगर आप नीचे आएंगे तो आपको एक इधर पे सेक्शन मिलेगा टूल्स फॉर प्राइवेसी पॉलिसी। इधर पे प्राइवेसी पॉलिसी जनरेटर, सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना है एंड टर्म्स वगैरह, डिस्क्लेमर वगैरह इसके ऊपर क्लिक करना है। सिंपली आपको सिंपली आपका कंपनी का नेम देते हुए, हर एक चीज़ देते हुए Simply email and country select करते हुए क्रिएट कर देना है एंड आपका terms and condition, privacy policy, about us and contact us का बेसिक डीएमसीए का पेज बन जाएगा एंड इसको आपको एम्बेड करना है आपके वेबसाइट के अंदर। देख पाएंगे इधर पे हम लोग नीचे पे ये चारों पेज जो है ऐड किए हैं। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये काम आपको सबसे पहले करना है, ठीक है। हम लोग ब्लॉगर के लिए भी जानेंगे, वर्डप्रेस के लिए जानेंगे, लेकिन ये जो बेसिक है, ये जो अभी चल रहा है, ये for both WordPress and Blogger के लिए होता है। तो ये जो है कुछ प्राइमरी कॉमन फैक्टर है। सबसे पहले पॉलिसी पेजेस, उसके बाद कैटेगरी। अभी कैटेगरी के सेक्शन के अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट बात है। आपको हो सकता है बहुत सारा एरर भी आता है कि लो वैल्यू का कंटेंट, नेविगेशन का एरर, ऐसा ही तमाम बहुत सारे एरर आता है गूगल ऐडसेंस के अंदर। लेकिन इन सारे एरर का नाम लेते लेते शाम हो जाएगा एंड हम लोग सिंपली इसका कुछ बात करेंगे कि अगर आपके वेबसाइट के अंदर नेविगेशन है, आपको तीन से ज़्यादा नेविगेशन को यूज़ नहीं करना है। इधर पे हम लोग चार कर रहे हैं एंड अगर ऊपर पे आप सिंपली पॉलिसी पेजेस को भी अटैच कर देंगे एंड साइड पे होम पेज का भी मेनू लगा देंगे, तब भी एडसेंस में एरर नहीं आएगा। लेकिन अगर कुछ भी आप ऐसा ऐसा नेविगेशन को लगाते हैं एंड इसके अंदर अगर कुछ भी कंटेंट नहीं रहता है, सिंपली आप कंटेंट डालते हैं एंड कंटेंट इसके अंदर नहीं है, सपोजिंग हम लोग एक कैटेगरी को ओपन करते एंड इसके अंदर अगर हम लोग को ब्लैंक मिलता है, गूगल को मिलता है, तो गूगल इसके ऊपर एडसेंस का अप्रूवल नहीं देगा क्योंकि नेविगेशन सेक्टर के अंदर आ जाएगा। एंड आपको बहुत सारा नॉर्मल सा दो तीन थीम यूज़ कर लेना है। वर्डप्रेस के लिए जेनेट प्रेस, एस्ट्रा, कलर मैक, तीनों में से किसी को भी यूज़ कर सकते। तीनों ही लाइट वेट है, लेकिन GeneratePress and Astra most recommended है मेरे तरफ से। एंड what blogger के लिए, ये था वर्डप्रेस के लिए, एंड ब्लॉगर के लिए आप मैक्स एसईओ थीम को यूज़ करिए, वो भी आपको बहुत ही अच्छा सर्विस देगा। एंड ये जो है गूगल ऐडसेंस फ्रेंडली थीम है एंड बहुत ही फास्ट ऑप्टिमाइज्ड ब्लॉगर थीम है। तो थीम का बात कंप्लीट हो चुका है एंड ये है बेसिक स्ट्रक्चर, इससे ज़्यादा या कम कुछ भी नहीं करिएगा, इससे आपका गूगल ऐडसेंस में अप्रूवल लेने में परेशानी होगा। अभी ब्लॉगर एंड वर्डप्रेस का मामला खत्म हो चुका है। अभी हम लोग कंटेंट के सेक्टर पे आएंगे कि कितना कंटेंट किस तरह से लिखना पड़ेगा तभी आपको जो है मिल जाएगा गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल। अभी कंटेंट आपको अप्लाई करने के समय मैं जैसा कि करता हूँ कि पंद्रह दिन के अंदर ही न्यू वेबसाइट अप्रूव्ड हो जाता है। एंड हंड्रेड डेज चैलेंज जो चल रहा था इस चैनल के अंदर, हम लोग उसी वेबसाइट को आपके सामने दिखाया था। सिर्फ पंद्रह दिन वेबसाइट का एज है हम एंड हम लोग के पास गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल है। एंड ऐसा नहीं कि वेबसाइट के अंदर बहुत सारा ट्रैफिक आ रहा है एंड ट्रैफिक एक इंपॉर्टेंट बात नहीं होता है किसी भी वेबसाइट पर गूगल ऐडसेंस अप्रूवल लेने के लिए। उसी का बाद भी हम लोग किए थे, LIVE PROOF देखे थे, फिर से सेम चीज़ रिपीट नहीं करूँगा, सिर्फ मैं आपको बोल रहा हूँ, ठीक है। एंड इसके अंदर बहुत सारा ज़्यादा ट्रैफिक भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये जो है इसके ऊपर काम नहीं होता। सिंपली आप लोग को कोड या सी एस एस कुछ प्रीमियम थीम्स वगैरह देने के लिए वेबसाइट है। फिर भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कितना इसका ट्रैफिक है। ट्रैफिक ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। ओनली जो है forty six, forty six click है लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ के अंदर, क्योंकि चैनल का नाम भी चेंज हो चुका है एंड ये नॉर्मली आपको प्रोवाइड करने के लिए यूट्यूब लिंक से जाने के लिए, ओके। एंड जो चल रहा था कंटेंट का बात, किस तरह का कंटेंट आपको लिखना पड़ेगा दोस्तों, इधर पे आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपका हर एक कंटेंट मिनिमम 600 वर्ड का होना चाहिए एंड मैक्सिमम आप जितना भी लिखिए, लेकिन एक बात याद रखिएगा, आपका कंटेंट हेल्पफुल होना चाहिए, ना कि वर्ड लेंथ आपका ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन मिनिमम आपका 400 रख सकते हो, उससे नीचे कभी भी मत जाइएगा। लेकिन स्टैंडर्ड जो रेशियो है सिक्स, सिक्स हंड्रेड वर्ड ये जो है सही रहता है। एंड आपका कंटेंट हमेशा एसईओ के लिए नहीं बल्कि कस्टमर के लिए, कंज्यूमर के लिए होना चाहिए एंड हेल्पफुल कंटेंट तभी माना जाएगा एंड तभी गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल दिया जाएगा गूगल की तरफ से। बाकी कुछ भी नहीं है। एंड कंटेंट के अंदर H two H on heading को, टेबल को, एफ ए क्यू को, स्कीमा को ऐड करना है। एंड ये बेसिकली क्या होता है, अगर आप किसी भी पोस्ट को ओपन करते हैं, सपोजिंगली हाँ हम लोग इधर पे ओपन कर रहे हैं six best web hosting company, ठीक, तो ये ओपन हो रहा है। एंड अगर आप नीचे में आएंगे आ, तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। एंड अगर आप रैंक मैथ या योस्ट किसी भी प्लगइन को यूज़ करें, सिंपली एफ ए क्यू को हम लोग इधर पे रैंक मैथ या योस्ट को कोनो, दोनों में से किसी को भी यूज़ नहीं कर रहे, करना चाहिए, ठीक है। अगर आप करेंगे तो आपके सामने इधर पे एक सेक्शन आ जाएगा एफ ए क्यू का एंड सिंपली उधर पे आप एफ ए क्यू ऐड कर दीजिएगा, सिंपली क्वेश्चन एंड आंसर आपका कम बन जाएगा। एंड इस तरह के, इस तरह से एफ ए क्यू टेबल वगैरह आप टेबल सर्च करते हैं तो टेबल वगैरह आपको ऐड कर देना है, जैसे कि रो हम लोग इधर पे फाइव रख रहे हैं। तो इस तरह से आपका कंटेंट ऑप्टिमाइज होना चाहिए। इस तरीके से कंटेंट लिखिए। अगर आपको फुल गाइड चाहिए तो how to write SEO friendly content more than user friendly content, आपको वो देखना चाहिए जो आपको इस चैनल पे मिल जाएगा, उसको ज़रूर से देखिए। नहीं तो कंटेंट अगर सही नहीं रहेगा तो आपको गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल कभी भी नहीं मिलेगा। यही था कुछ कॉमन एंड इंपॉर्टेंट बातें, इससे बड़ा कुछ भी नहीं है एंड इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रह चुका है कि किस तरह का कंटेंट आपको लिखना पड़ेगा। तो कंटेंट के लिए तो बहुत सारा समुंदर है, लेकिन हमेशा आपको देखना पड़ेगा किस तरह के कंटेंट से आपको मिल रहा है ट्रैफिक। एंड इसके लिए आपको कीवर्ड रिसर्च करना पड़ेगा, क्योंकि AdSense approval मिलने के बाद अगर आपको ट्रैफिक नहीं आएगा तो वो एडसेंस किस काम का। तो ट्रैफिक सबसे इंपॉर्टेंट बात है एंड उसके लिए आपको देखना पड़ेगा how to find high volume with high CPC का कीवर्ड जिससे आप ट्रैफिक ले सकते हैं एंड अर्निंग जनरेट कर सकते हो। उसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा। हम लोग आपके साथ बैठ के हंड्रेड डॉलर का, वन हंड्रेड फिफ्टी डॉलर का पर क्लिक का सीपीसी को फाइंड आउट किया था। मतलब अगर कोई यूज़र उस ऐड के ऊपर क्लिक करता है ऑन हंड्रेड फिफ्टी डॉलर, यानी ऑलमोस्ट आपको थर्टीन थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ मिल जाएगा। तो उस वीडियो को एक ऐड का क्लिक का ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़, उस वीडियो को देख लीजिए, नहीं तो आपका AdSense लेने के बाद भी काम नहीं आएगा। अगर आपका कंटेंट हेल्पफुल रहेगा तो हमेशा आपको AdSense approval गूगल दे देगा, जैसे कि इस केस पे हुआ है। तो देख पा रहे हैं ऐसे LIVE PROOF, ऐसा ऑथेंटिक वीडियो आपको यूट्यूब पे कहीं पर भी नहीं मिलेगा जो बंदा आके खुद का वेबसाइट के साथ बता रहा है, दिखा रहा है किस तरह से काम होता है। हालांकि इस वेबसाइट के ऊपर आपको ऐड देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं जो है ऐड नहीं लगाता, ठीक है, कुछ मतलब ऐड लगाता हूँ, मतलब इन सारे वेबसाइट जो मैं दिखाता हूँ आमतौर पे उसके ऊपर ऐड नहीं लगाता, क्योंकि मेरा अदर वेबसाइट है जिसके ऊपर भारी मात्रा में ट्रैफिक आ रहा है, मिलियन से मिलियन में वन मिलियन टू मिलियन का ट्रैफिक आ रहा है, तो वो सारा वेबसाइट रिवील भी नहीं होता है हालांकि, ठीक है, प्राइवेसी का कुछ इशू रहता है। लेकिन मैं आपको बता दिया फुल डिटेल्स जिस पे आप 2023 पे गूगल ऐडसेंस का अप्रूवल आसानी से ले पाएंगे फॉर ब्लॉगर एंड वर्डप्रेस। इन सारों, इन सारे बातों को दिमाग पे रखेंगे तभी हो पाएगा, एंड नोट डाउन करेंगे तो और भी अच्छा होगा, क्योंकि आप भूलेंगे नहीं एंड आप हर एक पॉइंट को अच्छे से इम्प्लीमेंट कर पाएंगे अपने वेबसाइट के ऊपर, ब्लॉगर या वर्डप्रेस जो भी आप बनाए हैं। एंड आपको वर्डप्रेस पे शिफ्ट होना चाहिए अगर आप ब्लॉगर है, इससे फ़ायदा होगा। एंड इसका बेस्ट, बेस्ट वर्डप्रेस होस्टिंग का टॉप फाइव जो मार्केट पे अभी चल रहा है उसका लेटेस्ट वीडियो पब्लिश हो चुका है। अगर चैनल पे आएंगे तो आपको मिल जाएगा कि ये चल रहा है, देख पा रहे ट्वेंटी फाइव मिनट्स पहले पब्लिश किया था, टेन व्यूज़ है अभी। ये जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री पे best WordPress hosting and basically WordPress नहीं होस्टिंग, टॉप फाइव होस्टिंग जो मार्केट प्रोवाइड कर रहा है, बोथ फॉर बिगिनर्स, जो ब्लॉगर्स है जिसका हाई ट्रैफिक है, लो ट्रैफिक है, जो ई कॉमर्स साइट क्रिएट कर रहे हैं, हर एक बंदे के लिए। इसका फुल वीडियो देख लीजिएगा होस्टिंग खरीदने से पहले। एंड ये वीडियो जो है स्पॉन्सर नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंटली स्पॉन्सर नहीं है, तो इसमें जो एकदम फ्री से राय, मेरा ओपिनियन दिया गया है एंड फाइंड आउट किया है रिसर्च के साथ, इसको देखिएगा ज़रूर। एंड AdSense का ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत सारा thank you. आशा करता हूँ आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री पे गुड न्यूज़ आ जाएगा गूगल ऐडसेंस की तरफ से। एंड इसके लिए प्लीज़ लाइक करिए, सब, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब एंड लाइक फ्री है, लेकिन इससे मुझे बहुत मदद मिलता है, मोटिवेशन मिलता है। Thank you for watching this video. Shuvadip Mondal signing out, bye दोस्तों।